नमस्कार, आदाब एंड सत श्री अकाल। कैसे सर आप लोग? आज का जो टॉपिक है वो है साइड चेनिंग, और ये भी एक रिक्वेस्टेड टॉपिक है, मतलब हमारा ही ऑडियो इंजीनियरिंग परिवार का कोई हिस्सा, कोई मेंबर ये चीज़ रिक्वेस्ट किया था कि साइड चेनिंग क्या है, थोड़ा सा डिस्कस करने के लिए। तो मेरा जो अंडरस्टैंडिंग है मैं आपको पूरी तरह से समझाने की कोशिश करूंगा, प्यार से देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे मिक्स में ये यूज़ होता है, ठीक है। अच्छा, दो चार एग्जाम्पल पे दूंगा जो आपका ट्रिक्स होगा और इसमें बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है। देखिए, साइड चेनिंग क्या है। साइड चेनिंग फर्स्ट क्वेश्चन है मेरा यह आएगा, what is side chaining. तो साइड चेनिंग ये है, ये एक टेक्निक है जिस टेक्निक के थ्रू मेरा कोई सिंगल ट्रैक दूसरा ट्रैक के ऊपर डोमिनेट करेगा। मतलब मेरा ये मान लीजिए कि ये मेरा किक है और ये मेरा बेस है, तो किक का जो ट्रैक है ये ट्रैक बेस गिटार का ऊपर डोमिनेट करेगा। मतलब यही है कि जब किक बजेगा तब ये बोलेगा किक बेस गिटार को, भाई तुम इस जगह पे आपका जो साउंड है वो थोड़ा कम कर लो। मतलब इस ये वाला किक ये जो साउंड है इस साउंड को दबा देगा। अब कैसे दबाएगा, क्या टेक्निक है, सब हम लोग डिस्कस करेंगे ये बाद में। बट ये चीज़ क्लियर कर लीजिए कि ये वाला ट्रैक, कोई भी ट्रैक, मतलब मैं ये दो ट्रैक को ले रहा हूँ, किक एंड बेस गिटार, ये सबसे इजी होगा अंडरस्टैंड करने के लिए, मैं इसीलिए ले रहा हूँ। ये किक जब बजेगा तब बेस गिटार नहीं बजे, बजेगा, जब किक चला जाएगा फिर बेस गिटार बजेगा, फिर किक जब आ जाएगा तब बेस गिटार बोलेगा कि नहीं मैं बंद हो जाता हूँ। और बंद हो जाता हूँ मतलब मेरा साउंड को, मेरा जो वॉल्यूम है, जो गेन है, वो डिग्रेड हो जाएगा। अभी जैसे कि मैं ये वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, डिग्रेड हो जाएगा, कम हो जाएगा, तो कम करने का क्या है, कौन सा टूल से हम कम, कम कर सकते हैं, वो है कंप्रेशर, ठीक है। तो पहला ये चीज़ क्लियर हो गया कि what is side chaining. Side और चेन, चेन मतलब एक के साथ एक जुड़ा हुआ है, इसके साथ ये चेन, चेन मतलब इसके साथ ये जुड़ा हुआ है, और काम कर रहे हैं, कर रहे हैं एक दूसरे के साथ साइड में लग के, एक दूसरे के साथ साइड में लग के काम कर रहे हैं, ठीक है। अभी जो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा कि भाई ये चीज हम यूज क्यों करें, that means why it is used in the mix, why side chaining is required. अगर मैं ये चीज आ रहा हूं वाई, तब मैं एक चीज बताऊंगा कि ये अगर किक एंड ये बेस, ये दो ट्रैक का बहुत सारे फ्रीक्वेंसी सेम जगह पे है, मतलब अगर आप इसमें कोई भी इक्यू लीजिएगा, हम्म, कोई भी इक्यू लीजिएगा और इसका जो ट्रैक बजाइएगा ये जो जाएगा है, ठीक है। और अभी अगर हम इसमें बजाते हैं, इसमें भी लेता हूँ एक, देखिए सिर्फ बेस बज रहा है यही जगह में, देखिए तो सेम जगह में मेरा फ्रीक्वेंसी है, ये दोनों क्लैश हो जाएगा। वही बात जो पिछले प्रोजेक्ट पे भी मैंने बताया था, एक दूसरे के साथ क्लैश होगा। अगर एक दूसरे के साथ झगड़ झगड़ा करते रहेगा पूरा मिक्स के अंदर, तो मेरा मिक्स का सारे इंस्ट्रूमेंट को सुना ही नहीं देगा। मेरा ऑब्जेक्टिव हर टाइम यही है कि सारे एलिमेंट्स, सारे इंस्ट्रूमेंट्स, वोकल क्लीन सुनेगा, वही वाला मिक्स सबसे बेहतर होगा, सबसे बढ़िया होगा। कोई भी बड़ा बड़ा जो साउंड इंजीनियर है उसका साउंड सुनिएगा, सुन देखिए गाना तो बहुत लोग सुनते हैं, ठीक है, बट एक्चुअल गाना कितना लोग सुनते हैं वो मैटर करते हैं। मैं भी गाना सुनता हूँ, आप भी गाना सुनते हैं, दो कानों का फ़र्क होता है कि मैं जब गाना सुनता हूँ तब आइडेंटिफाई करने की कोशिश करता हूँ कितना इंस्ट्रूमेंट बजा, कि कौन सा पैन हो रहा है, वोकल के वोकल में क्या काम हो रहा है, वोकल कहाँ पे है, ठीक है, वोकल के साथ ये कैसे बेस गिटार लग रहा है, कैसे कीक लग रहा है, कैसे आपस में इसका रिलेशनशिप बन रहा है, ये सब चीज़ बहुत मायना रखते हैं। तो ऐसा गाना गाना सुना सुन लिया गाना अच्छा लगा, वैसा मन खुशी हो गई, तो ऐसा बहुत सारे बंदा है जो ऐसा सुनते हैं, बट हम लोगों को ऐसा तरह से सुनना चाहिए। इसके लिए हम लोगों को कानों का ईयर ट्रेनिंग होना ज़रूरी है। कितना फ्रीक्वेंसी तब ना जाके हम लोग मिक्स कर पाएंगे। अगर हम फ्रीक्वेंसी को आइसोलेट ही ना कर पाए, आइडेंटिफाई ना कर पाए, ना कर पाए तो फिर कैसे करेंगे, ठीक है। तो इसीलिए हमारा SIDECHAINING यूज हो रहा है। Why it is required to use that side chaining in my mix, that is the answer कि to isolate all the elements, all the uh, instruments separately, so that it will not create any interruption or any um, disruption into my mix. So it should be very much clear. Okay, now मेरा थर्ड क्वेश्चन आएगा, how to use side chaining, कैसे करता है भाई, ठीक है। मैं मेरा तो दो दो चीज़ हो गया, एक तो दो क्वेश्चन हो गया, एक what is side chaining, where it is used. Where it is used मतलब मेरा मिक्स में यूज होगा, जहाँ पे मुझे दो फ्रीक्वेंसी को अलग करना था, करना है, ठीक है, मतलब एक साथ ना बजे, वो अगर सिचुएशन क्रिएट कराना है तब जगह मैं यूज़ करूँगा। क्यों करूँगा ये? इसीलिए करूँगा क्योंकि जो सेम फ्रीक्वेंसी है उसको मैं सेपरेट करने की कोशिश कर रहा हूँ, जैसे कि एक दूसरे के साथ नहीं झगड़ पाए, तो वो वाला सिचुएशन करने के लिए मैं SIDECHAINING यूज़ करूँगा। हाउ टू यूज़, कैसे हम इसको कन्फिगर करें, अभी देखिए क्या मैंने बोला चीज़ कि एक तो डोमिनेट करेगा एक एक चीज़ के ऊपर। देखो मैं किक एंड बास के ऊपर कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं क्या बोल रहा हूँ, किक डोमिनेट करेगा बास गिटार के ऊपर, ठीक है। अगर आप चाह बोलोगे कि नहीं उल्टा करना है मुझे, बास गिटार को डोमिनेट कराना है किक के ऊपर, तब अच्छा नहीं लगेगा। ये चीज़ है, आपको ये सुनने डिसाइड करना पड़ेगा कि इसको किसका ऊपर मैं डोमिनेट करने की कोशिश कर रहा हूँ और चाहता हूँ, यही चाहता हूँ मैं। देखिए किक सुनिए पहले, अब बास गिटार सुनिए, बहुत जगह में सेम जगह में बज रहा है, ठीक है, बास गिटार। तो यहाँ पे मैं डिसाइड कर रहा हूँ कि किक को करना है डोमिन, किक डोमिनेट करेगा बास गिटार के ऊपर। तो यहाँ पे दो चीज वर्ड को अच्छी तरह से सुन लीजिए, एक है ट्रिगर और एक है टारगेट। ट्रिगर कौन कर रहा है? ट्रिगर कर रहा है किक। टारगेट कौन है? टारगेट है बास गिटार। तो साइड चेनिंग में दो वर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक है ट्रिगर और दूसरा है टारगेट। तो ट्रिगर कर रहा है साइड किक एंड टारगेट होगा मेरा बास गिटार, ठीक है। अभी हम इसमें कॉन्फ़िगर करेंगे। तो इसके कॉन्फ़िगर करने के पहले दो वर्ड मैं बोलना चाहता हूं कि ये बेसिकली अगर आप मतलब क्यों करें, अगर ये क्वेश्चन आते हैं ना वाई इट इज़ रिक्वायर्ड, तो उसमें और एक पॉइंट आता है कि जैसे कि मैं तो बोल दिया कि नहीं झगड़ पाए ये सब चीज़ है तो है, बट और एक चीज़ आप देखिएगा, ऐसा वीडियो में हम लोग बोलते हैं बोलते रहते हैं कि ये बेस गिटार एंड ये आपस में काट थ्रू कर रहे हैं, ठीक है, और मेरा बेस गिटार एंड किक सही तरह से बैठ रहे हैं मेरा मिक्स के साथ, मतलब those tracks are sitting into that mix. तो ये भारी भारी वर्ड्स जो हम लोग बोलते हैं sitting into that mix, cut through कर रहे हैं, भाई ये सब क्या चीज़ है, कभी कभी तो मेरा ऊपर से चला जाता है, सर के ऊपर से, ठीक है। तो ये वाला वर्ड के साथ आप लोगों को भी फैमिलियर होना चाहिए, आप लोगों को समझना पड़ेगा क्या है काट थ्रू का मतलब क्या है। तो काट थ्रू का मतलब और कुछ नहीं है, ये दोनों का आइसोलेट करना है, सेपरेट करना है, ठीक है, थ्रू आउट द मिक्स. अगर मैं बोलता हूं कि those tracks are exactly sitting on to the mix, Sitting on to the mix मतलब और कुछ नहीं है, सारे ट्रैक चलाएंगे एक साथ, उसके साथ सब
मानो या ना मानो मेरे हो सनम।
सारे ट्रैक चल रहे हैं, सारे ट्रैक के अंदर मेरा किक एंड बास सेपरेटली सुनाई दे रहा है, किक भी बज रहा है, बास भी बज रहा है, सही तरह से बैठ रहा है, मतलब मेरा ट्रैक्स के साथ ये अप्रोप्रिएट हो रहा है। That is the word is perfectly sitting into the mix. तो ये सब चीज़ जो है, ये सब ये वर्ड्स जो है, तो ये सब वर्ड, और एक वर्ड मैं बोल रहा हूँ वो डाक, डाकिंग। अब डाकिंग मैं तो पह-, पहले जब मैंने शुरू शुरू में समझ में ही नहीं आ रहा था, सो फिर डाक का मतलब समझा मैं क्या है, ओ तब पता चला कि ये केस है। डाक मतलब कुछ नहीं है, डाक मतलब है सप्रेस, किसी को मैं नीचे कर दे रहा हूँ। चलिए अभी मेरा नेक्स्ट पॉइंट होगा कैसे इसको इंप्लीमेंट करें। चलो देखो मैं क्या बोला, इसको सप्रेस करना है, डार्क करना है। तो क्या कौन करता है ये चीज़? कंप्रेसर करता है। तो मैं अभी इस चैनल पे कंप्रेसर दिया, ऑटो गेन, मेकअप गेन को ऑफ कर दिया, ठीक है, जो भी है मैं आपको दिखाता हूँ। अभी यहाँ पे क्लिक किया, ऐड sidechain इनपुट, किसको साथ कर रहा हूँ मैं? किक के साथ। किक को ढूंढते हैं, किक, ठीक है, किक के साथ साइड चेनिंग कर रहा हूँ, कर लिया, साइड चेनिंग को इनेबल कर दिया, ये वाला, ठीक है। अभी देखिए जैसे कि इसका किक का साउंड आएगा, जैसे कि किक का साउंड इसके अंदर आएगा, क्योंकि की क्यों कैसे आएगा, मैंने इसको कॉल किया है इसीलिए आएगा, ठीक है। ये साइड चेनिंग के साइड चेन एक बन, ये मतलब चेन के थ्रू मैं इसके साथ दोनों के साथ ज्वाइन कर दिया मैंने, ठीक है। और जैसे कि ज्वाइन किया तो इसका सिग्नल इसके अंदर में आ गया, ये बास के अंदर कैस किसके थ्रू आ रहा है, कंप्रेसर के थ्रू आ रहा है। तो अभी मैं ये बोल रहा हूँ कि जब भी मेरा किक बजेगा तो उस टाइम पे बास गिटार का सिग्नल, वॉल्यूम, गेन सारे कम हो जाएगा, ठीक है। चलिए हम करते हैं, देखिए देखो क्या हो रहा है। जब आप ध्यान से देखिए सुनिएगा, जब किक आ रहा है उस टाइम पे ये मेरा वॉल्यूम कम हो जा रहा है, गेन किसका ना बास गिटार का। सुनिए पहले बास गिटार पूरा सुनिए, सब जगह यूनिफॉर्म बज रहा है। जब भी मैं किक का धम धम आ रहा है उस टाइम पे बास गिटार नीचे हो जा रहा है, सुनिए।
और ये, ये उसका प्रूव यही है कि यहाँ पे मेरा डिडक्ट साउंड गेन रिडक्शन हो रहा है बास गिटार का, ठीक है। आपको और एक चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ, कभी-कभी ऐसा होता है कि मुझे समझ में ही नहीं आता, जो न्यू देखिए जिसका जो इसके ऊपर बहुत दिन से एक्सपर्टीज़ है उसके लिए मैं नहीं बोल रहा हूँ, उसको तो पता ही है कहाँ पे लगाना है, कैसे काम करना है। बट जो इस फील्ड में नया आया उसके लिए मन में बहुत दिक्कत होता है, बहुत डाउट होता है कि मैं कहाँ पे लगाऊँ और किसको मैं साउंड को मैं सप्रेस करूँगा, ये चीज़ सवाल आते हैं। तो उसके लिए थोड़ा मन में बैठाने के लिए आपको मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि जो ट्रिगर करेगा, मतलब मैं चाहता हूँ कि मुझे किक बार बार सुने, ठीक है, उसमें कोई वेरिएशन नहीं चाहिए गेन में, ओके। बट सेम फ्रीक्वेंसी में फ्रीक्वेंसी के साथ रहने वाला दूसरा इंस्ट्रूमेंट मेरा किक को ना खा जाए तो मैं किक को डोमिनेट करूंगा। तो ये ट्री, ट्री, ट्रिगर हो गया और ये हो गया टारगेट। तो ट्रिगर जो है वो है प्रायोरिटी, ट्रिगर का हर टाइम प्रायोरिटी टॉप है, टॉप प्रायोरिटी है, एंड टारगेट का हर टाइम प्रायोरिटी लेस प्रायोरिटी है, मतलब बास का भी लेस प्रायोरिटी है, ओके। बचपन में <clears throat> हम लोग एक जब मैथ्स सीख रहे थे तब हम हमारा बहुत दिक्कत होता था, ग्रेटर देन मतलब थ्री ग्रेटर देन टू, ठीक है। कभी कभी दिमाग में नहीं आता यार ग्रेटर देन लेस देन कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, मतलब ऐसा है। देखिए <laughs> मज़ेदार चीज़ है ये, मैं एक चीज़ दिखाता हूँ आपको, ये मन में आता है, मतलब ये कभी कभी मैं आइडल टाइम पे सोचता हूँ कि ऐसा, जैसे कि देखिए थ्री ग्रेटर देन टू, ठीक है, मतलब ये हम लोग कैसे याद करके रखते थे ना, जिसके तरफ ये खोचा है, मतलब ये खोचा जो है जिसके तरफ है ये छोटा है, बस। अगर आप उल्टा लिखे टू लेस देन थ्री, तो खोचा किसके तरफ है, इसके तरफ है, तो ये छोटा है, तो ये डोमिनेट होगा। तो मेरा ट्रिगर कौन कर रहा है अभी, यहाँ पे ट्रिगर हो रहा है। टारगेट कौन है, ये टारगेट है, ये ट्रिगर है और ये टारगेट है।
ये टारगेट है, ठीक है। ये मैं आपको एग्जांपल के तौर पे बोल रहा हूँ, अब चाहे तो मन में रख सकता है, नहीं तो नहीं रख सकता है, बट ट्रिगर जो करेगा उसका प्रायोरिटी हाई है। जैसे कि यहाँ पे तीन का प्रायोरिटी ऑलवेज है हाई और टू का प्रायोरिटी लो, क्योंकि दो छोटा है, ये दो छोटा है, इसका लो प्रायोरिटी, तो जिसके तरफ खोचा मार रहा है इसीलिए ये लो है। तो यही है यहाँ पे ट्रिगर एंड टारगेट। ट्रिगर हर टाइम प्रायोरिटी होता है, हाई प्रायोरिटी, और टारगेट जो है वो लेस प्रायोरिटी होता है। ओके, तो चलिए <clears throat> ये चीज़ क्लियर हो गया। तो यही था आपका साइड चेनिंग दो ट्रैक के बीच, ठीक है। मैंने कंप्रेसर लेके आपको दिखाया। अभी हम लोग दूसरा चीज़ चेक करेंगे, जैसे कि ये तो compress हुआ इस जगह पे, अगर मैं वोकल के साथ करता हूँ तो कैसे मैं कर सकता हूँ, तब मैं दूसरा और एक, मतलब यही चीज़ है, आपके पास नॉलेज बहुत सारे हैं, सब कुछ आप जानते हैं। जो पहले एक वीडियो में मैंने बोला था कि आप कंप्रेसर भी जानते हो, reverb भी जानते हो, डिले जानते हो, बट आपको सोचना है कि अभी यूज़ कहाँ पे करेंगे। सेम चीज़ हम यूज़ करेंगे reverb के साथ, ठीक है। चलिए <clears throat> जैसे कि देखिए, अगर मैं,
ओ सनम ओ सनम तेरे चाहत में।
चलिए यहाँ पे करते हैं, तो यहाँ पे मैंने एक ताल reverb लिया। अभी हम देखते हैं कि कैसे साइड चेनिंग को यूज़ कर। देखिए ये मेरा ताल reverb है, ठीक है। तो पहला बात यह है कि मैं इसमें ड्राई को बंद कर देता हूँ, क्योंकि ड्राई सिग्नल मुझे नहीं चाहिए, सिर्फ वेट सिग्नल चाहिए। ओके,
ओ सनम ओ सनम तेरे चाहत में मेरे जिंदगी तेरे नाम कर दी।
ठीक है, यही चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले इसका एक छोटा सा EQ भी कर लेता हूँ, reverb का EQ करता हूँ, ठीक है।
ओ सनम ओ सनम तेरे चाहत में मेरे जिंदगी तेरे नाम कर दी। अब दिल मिल गए फूल भी।
ये हमारा ही गाना है, पूरा ओन कंपोजिशन है, पूरा ओन ट्रैक है, तो इसका लिंक भी मैं आपको दे दूंगा। अब आ, उसमें मेरा चैनल पे जाके आपका ये वाला गाना सुन सकते हैं। अभी देखिए मेरा पॉइंट क्या है? मेरा पॉइंट ये है कि मैंने तो यहाँ पे reverb तो लगाया, reverb को मैंने यहाँ पे सेंड पे भी कॉल भी करा दिया, देखिए सेंड पे कॉल करा दिया, बट मैं चाहता हूँ कि ये reverb तभी कम करे जब मेरा वोकल कम हो जाए, ठीक है। जब वोकल आ जाएगा तब अगर reverb बहुत ज़्यादा आएगा तो मेरा हाउलिंग हो जाएगा ना, वोकल के साथ पूरा reverb how how करके ऐसा करके साउंड करेगा, हाउलिंग होगा, तो वो सु-, वो अच्छा सुनने को नहीं लगेगा। तो मैं क्या करूँगा, इसमें यहाँ पे एक कंप्रेसर दूंगा, कंप्रेसर दिया, सेम चीज़ करेंगे। देखिए मैं ये तो फिर यहाँ पे बोलिए, यहाँ पे डोमिन, डोमिनेट कौन कर रहा है? डोमिनेट कर रहा है मेरा वोकल। किसका ऊपर डोमिनेट कर रहा है ना, reverb के ऊपर डोमिनेट कर रहा है। तो ट्रिगर कौन कर रहा है? मेरा वोकल। टारगेट कौन है ना, मेरा reverb. इस केस में मेरा दूसरा कोई ट्रैक नहीं है जिसमें जो मैंने पहले बताया कि ये मेरा किक है, ये मेरा बास गिटार है, दूसरा ट्रैक नहीं है, ये मैं reverb के ऊपर करके चेक देख, देख रहा हूँ। अप्लाई तो वही चीज़ कर रहा हूँ, sidechain ही कर रहा हूँ, बट reverb के ऊपर कर रहा हूँ, ठीक है। तो मैं वही इसको लूँगा, वोकल को, क्या नाम दिया हुआ है वोकल का एक बार देख लेता हूँ, ऑडियो ज़ीरो थ्री दिया हुआ है, ठीक है, ऑडियो ज़ीरो थ्री दिया हुआ है, ठीक है। चलिए ये मैंने दे दिया, इसको मैंने SIDECHAINING को ऑन कर दिया, ठीक है, और मेकअप गेन ऑफ। चलिए
ओ सनम ओ सनम तेरे चाहत में,
अच्छा अभी इसमें जाएंगे,
ओ सन ओ सन ओ सनम ओ सनम तेरे चाहत, ओ सनम ओ सनम तेरे चाहत में मेरे जिन ओ सन
पहले एक बार थोड़ा सा सेट।
ओ सनम ओ सनम तेरे चाहत में मेरे जिंदगी तेरे नाम कर दी। अब दिल मिल गए फूल भी खिल गए, मर मिटेंगे ये आशिक सनम। ओ सनम ओ सनम तेरे मेरे जिन
चलिए अभी हम करते हैं इसका।
ओ सनम ओ सनम तेरे चाहत में मेरे जिंदगी तेरे नाम कर दी।
अब दिल मिल गए, फूल भी खिल गए।
देखिए क्या हुआ, वही हो रहा है कि मेरा जो लफ्ज़ मैं कह रहा हूँ, जो लफ्ज़ मैं बोल रहा हूँ, उस लफ्ज़ के ऊपर मेरा reverb एक तरह से खा नहीं जा रहा है, उसको टच करते हुए जा रहा है। ठीक है, अगर मैं इसको बंद कर दूंगा तो हाउलिंग होगा, उसके ऊपर पूरा reverb पकड़ लेगा मेरा वोकल के ऊपर, बट वो मेरा तो रिक्वायरमेंट नहीं है ना, वो मेरा एक्सपेक्टेशन नहीं है। एक्सपेक्टेशन नहीं है कि मेरा वोकल क्लियर सुनेगा, उसके साथ टच होते हुए होते हुए जाएगा reverb, पीछे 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 चलेगा, वही मेरा रिक्वायर है। तो वो मैं कर रहा हूँ। जब मेरा वोकल बंद हो जाएगा, वोकल जब कम हो जाएगा, तब उस टाइम पे reverb आगे चला जाएगा, मतलब स्टैंड आउट करेगा। अब सुनिए, देखिए,
ओ सनम ओ सनम तेरे चाहत में मेरे
चाहत में मेरे जिंदगी चाहत में मेरे, तो चाहत में के बाद जब मेरे जिंदगी, ये जो मिली सेकेंड का गैप है, उस टाइम पे सुनिए reverb ज़्यादा है, सुनिए।
ओ सनम ओ सनम तेरे चाहत में मेरे जिंदगी तेरे नाम कर दी। अब दिल
कर दी, उसके बाद कर दी, अब दिल मिल गए, तो अब दिल, दिल जो है, अब दिल जो है वो बाद में आ रहा है, तो वो उसका बीच में देखिए reverb.
ओ सनम ओ सनम तेरे चाहत में मेरे जिंदगी तेरे नाम कर दी। अब दिल मिल गए।
ठीक है, तो यही था, इसी के लिए हम लोग side चेनिंग, side चेनिंग हमको, हमको पता है कि क्या है, बट हम कहाँ पे यूज़ कर रहे हैं। एक बार हम दो ट्रैक के बीच कर रहे हैं, एक बार मैं reverb के बीच कर रहा हूँ, reverb एंड वोकल के बीच कर रहा हूँ, तो जहाँ पे मेरा ज़रूरत पड़ेगा उसी जगह पे करेंगे। होप आपका ये कंसेप्ट साइड चेनिंग का पूरा क्लियर हो चुका है। एक बार आप, अगर आपको कहीं पे किस जगह पे कोई क्वेश्चन आए तो मुझसे पूछ सकते हैं। एक बार वीडियो को अगर आगे कोई जगह में प्रॉब्लम हो तो पीछे करके देख सकते हैं। तो आपका पूरा स-, सबका मतलब अगर मन में कुछ भी सवाल आए तो आपको क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। फिर भी अगर कुछ आए तो मैं हूँ, मैं जितना दूर तक मेरा नॉलेज है, मेरा अंडरस्टैंडिंग है, आपको मैं हेल्प करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो यही था आपका साइड चेनिंग आज का ट्यूटोरियल। नेक्स्ट कोई दूसरा कोई ट्यूटोरियल में आ, लेके, लेके आएंगे, उसमें हम लोग कुछ नया कुछ सीखेंगे, नया कुछ डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये वाला वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ ऑडियो इंजीनियरिंग चैनल को मेरा सब्सक्राइब कीजिए और लाइक बटन की प्लेस प्रेस कीजिए, तो थोड़ा सा मोटिवेशन मुझे भी चाहिए, मेरे को मिल गया मोटिवेशन। मैं सोचता हूँ कि हाँ ठीक है, चलो नेक्स्ट कोई दूसरा कोई टॉपिक के ऊपर डिस्कस करते हैं। और ये जो भी चीज़ बोलो, बोला है आपको, मैं बोल रहा हूँ ये चीज़ करके आपका प्रैक्टिकल डेफिनेटली करना पड़ेगा आपको। अगर आप प्रैक्टिकल नहीं कीजिएगा तो फिर आप देखिएगा उस टाइम पे अच्छा लगेगा, फिर भूल जाएंगे। ये होता है, मेरे लिए भी होता है। मैं बहुत सारे ट्यूटोरियल देखता हूँ, अच्छा लगता है मुझे। और जो जिसका जो पता है उसका पूरा चीज़ पता है, तो उसके लिए मैं बोल नहीं रहा हूँ, क्योंकि उन लोग तो ऑलरेडी एक्सपर्टिस्ट है। तो मैं इसी का बोल रहा हूँ कि जो एकदम नॉविस है उसके लिए मैं बता रहा हूँ कि आप लोग एक बार प्रैक्टिकल कर लीजिएगा, तब आपको मन में बैठ जाएगा ये चीज़। तो thank you so much for watching this video and please आप लोग सब खुश रहिए, please take care and peace out.